हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हमें थर्ड चैप्टर की second class, metal non metal की सेकंड क्लास करनी है, जिसमें बच्चों आज हम लोग वो सारे काम करेंगे जो हम लोगों ने केमिकल रिएक्शन में छोड़ दिए थे। ठीक है, तो जैसे कि मैंने आपको पढ़ाया था केमिकल रिएक्शन, एक मिनट जरा मैं बच्चों, ठीक है, chemical reaction, chemical reaction of metals, ठीक है, विद क्या था, विद ऑक्सीजन, ये पढ़ रहे थे हम सब। और मैंने इसके एक दो एग्जांपल भी बताए थे कि भाई क्या धातु की, धातु की ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया, ये हम पढ़ भी रहे थे। एक दो एग्जांपल भी देख लिए। अब जब हमने एक दो एग्जांपल इसके देख लिए तो उसमें हमने क्या देखा, उसमें हम लोगों ने क्या देखा, दो चार एग्जांपल देखे क्या, कि जैसे मान लीजिए हमारे पास मैग्नीशियम है, हमने उसकी ऑक्सीजन से रिएक्शन करा दी तो बन गया एमजीओ। ठीक है, क्या बन गया, एमजीओ। कैसे बना ये सब हमने पीछे चैप्टर में पढ़ रखा है। अब एमजीओ को अगर मैं वाटर से रिएक्शन करा देता हूं तो वाटर के साथ ऐड कर देता हूं तो बन जाता है एमजीओएच ट्वाइस, ये बन जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमने देखा बच्चों कि अगर ये सारी चीजें हो रही हैं तो वो हमारे पास केमिकल रिएक्शन का काम कर रही हैं। तो इसके अंदर बच्चों कुछ एक्सेप्शन केसेस भी आते हैं, इनके अंदर कुछ एक्सेप्शन केसेस भी आते हैं। क्या केसेस आते हैं भाई, जैसे कि भाई सोडियम और पोटेशियम ये तो हाईली रिएक्टिव होते हैं, किसके साथ, ऑक्सीजन के साथ। मतलब अगर ऑक्सीजन के कांटेक्ट में, ऑक्सीजन के कांटेक्ट में ये आ जाए, कौन आ जाए, अगर ऑक्सीजन के कांटेक्ट में सोडियम या पोटेशियम, सोडियम या पोटेशियम ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आ जाए तो इनमें ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आने से भी आग लग जाती है। तो बताइए इसे कहां रखें? तो भाई एक ही ऐसी जगह है जहां पर ऑक्सीजन अपना इफेक्ट नहीं दिखा सकता, ठीक है, और वो कौन है भाई, केरोसिन ऑयल। कौन सा है, केरोसिन ऑयल। तो आपको मैं बता दूं कि भाई सोडियम और सोडियम और पोटेशियम को केरोसिन ऑयल के अंदर रखा जाता है। क्यों रखा जाता है केरोसिन ऑयल के अंदर? क्योंकि केरोसिन ऑयल ऑक्सीजन को सोडियम तक पहुंचने नहीं देता, और वो जब सोडियम तक पहुंचेगा नहीं तो फिर उसमें आग लगेगी नहीं। तो इसलिए बच्चों क्या है, क्योंकि सोडियम बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आते ही उसमें आग लग सकती है, इस वजह से सोडियम के, सोडियम और पोटेशियम को हम लोग किसमें, केरोसिन ऑयल में या मिट्टी के तेल में रखते हैं। तो फटाफट एक क्वेश्चन लिखिएगा, पहले इस, इन दोनों को उतारिए फिर क्वेश्चन लिखिए।
ठीक है, चलिए तो लिखेंगे जरा, लिखिए why sodium and potassium metals, why do sodium and potassium metal, why do sodium and potassium metal keep in the, keep in the kerosene oil, keep in the kerosene oil. Hindi वाले, हिंदी वाले लिखेंगे सोडियम और पोटेशियम धातु को, सोडियम और पोटेशियम धातु को मिट्टी के तेल में क्यों रखा जाता है, मिट्टी के तेल में क्यों रखा जाता है? आंसर लिखिए। लिखिए sodium and potassium metals are stored in kerosene oil because sodium and potassium metals, sodium and potassium metal are stored in the kerosene oil because, because they are highly, they are highly reactive with oxygen, they are highly reactive with oxygen and moisture, and moisture. Therefore, therefore, therefore it, therefore they are stored in kerosene oil, therefore they are stored in kerosene oil. ठीक है, इंग्लिश वाले, सॉरी हिंदी वाले लिखेंगे पोटेशियम और सोडियम धातु को मिट्टी के तेल में रखा जाता है क्योंकि, पोटेशियम और सोडियम धातु को मिट्टी के तेल में रखा जाता है क्योंकि वह ऑक्सीजन और नमी के, ऑक्सीजन और नमी के सापेक्ष में अति अभिक्रियाशील हैं, अति अभिक्रियाशील हैं, इसलिए उन्हें मिट्टी के तेल में रखा जाता है, इसलिए उन्हें मिट्टी के तेल में रखा जाता है। ठीक है बच्चों, चलो ठीक है। अच्छा, अब मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा बच्चों, ध्यान से सुनना। हमने क्या सीखा बच्चों कि जो मेटल ऑक्साइड होता है वो बेसिक होता है। जो मेटल ऑक्साइड होता है बच्चों वो बेसिक नेचर का होता है। धातु ऑक्साइड जो होता है वो क्षारीय प्रकृति का होता है। क्यों? क्योंकि मेटल खुद बेसिक नेचर का होता है। क्योंकि मेटल, मेटल जो होता है, धातु जो होता है, वो खुद बेसिक क्षारीय प्रकृति का होता है। तो भाई जब मेटल ही बेसिक नेचर का है, जब मेटल ही बेसिक नेचर का है तो मेटल ऑक्साइड भी तो बेसिक नेचर का ही होगा, ठीक है, क्योंकि भाई मेटल खुद बेसिक नेचर का तो मेटल ऑक्साइड भी बेसिक नेचर का होगा, ठीक है। लेकिन बच्चों एक ऐसी समस्या हमारे सामने आई, क्योंकि हम जानते हैं कि एक्सेप्शन केस इस दुनिया में हर जगह फैला हुआ है और एक्सेप्शन के बिना क्या कह सकते हैं कि दुनिया चलती भी नहीं है, ठीक है। तो इसलिए कुछ ना कुछ ऐसे केस हमारे सामने आ जाते हैं जिनको पढ़ना समझना हमारे लिए अति आवश्यक हो जाता है, जिनमें से कुछ ऐसे मेटल ऑक्साइड होते हैं हमारे पास, कुछ ऐसे धातु ऑक्साइड होते हैं हमारे पास जिन्हें हमें एम्फोटेरिक ऑक्साइड बोलना पड़ता है, ठीक है। क्या बोलना पड़ता है? एम्फोटेरिक ऑक्साइड बोलना पड़ता है। मतलब क्या बच्चों, एम्फोटेरिक ऑक्साइड मतलब उभयधर्मी, उभयधर्मी ऑक्साइड बोलना पड़ता है, ठीक है जी। क्या बोलना पड़ता है? उभयधर्मी ऑक्साइड बोलना पड़ता है। इस वजह से क्यों अब ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड क्यों है? क्योंकि बच्चों कुछ मेटल ऑक्साइड ऐसे होते हैं जो एसिडिक भी होते हैं नेचर में और बेसिक भी होते हैं नेचर में, यानी नेचर के अंदर अम्लीय प्रकृति के भी होते हैं और क्षारीय प्रकृति के भी होते हैं। पल्ले पड़ रही है बात? अम्लीय प्रकृति के भी होते हैं और क्षारीय प्रकृति के भी होते हैं। तो ऐसे धातु ऑक्साइड, ऐसे मेटल ऑक्साइड जो एसिडिक और बेसिक दोनों हो, उसे एम्फोटेरिक ऑक्साइड कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? एम्फोटेरिक ऑक्साइड कहते हैं। जैसे A L two O three और जेड एन और जेड एन ओ, ये दोनों ऐसे मेटल ऑक्साइड हैं जो एम्फोटेरिक ऑक्साइड हैं। एम्फोटेरिक मतलब क्या? जो एसिडिक नेचर के भी हैं और बेसिक नेचर के भी हैं, ठीक है। फटाफट नोट करो इसे, फिर मैं इसके कुछ एग्जांपल्स करवाता हूं, मतलब आपको इसके रिएक्शंस करवाता हूं। जल्दी नोट कीजिए।
बच्चों ये मत सोचना ये क्या किया सर ने, तो भाई हमें मार्क बनाना पड़ता है ताकि हमें पता लगे कि कितने में लिखना पड़ता है। बोर्ड काफी बड़ा है ये। चलिए ये हो गया। अब देखिए जरा, हाँ जी देखो बच्चों, मैं बताऊंगा कि आपका जो ये एल्युमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड, ये दो मैंने आपको ऐसे बताए मेटल ऑक्साइड जो एम्फोटेरिक ऑक्साइड है, ठीक है। अभी इसकी डेफिनेशन भी लिखेंगे हम, फिलहाल इसकी रिएक्शन देख लो भाई। क्या कि जो A L two O three है, मैंने क्या बताया कि ये एसिडिक मीडियम का भी है, बेसिक मीडियम का भी है। क्यों? क्योंकि बच्चों अगर मैं इसको किसी एसिड से रिएक्शन करवाऊंगा तो बेसिक नेचर शो करेगा और बना देगा क्या, आपको पता ही है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन आपने पढ़ रखी है। तो भाई क्या बन जाएगा ये A L C L three plus में एच टू ओ, ठीक है। और अगर इसके बेस से रिएक्शन करा दोगे एन ए ओ एच तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका भाई, अ, ए एल, क्या बन जाएगा ये A L O H thrice और प्लस में N A, N A two O, क्या बन जाएगा एन ए टू ओ, ठीक है। सॉरी एन ए टू ओ नहीं बनेगा, एन ए टू ओ नहीं बनेगा, ये बनेगा N A A L O three, जिसे हम बोलते हैं सोडियम एल्यूमिनेट। क्या बोलते हैं, सोडियम एल्यूमिनेट, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सोडियम एल्यूमिनेट, ठीक है, टू और एच टू ओ ये बनेगा, ठीक है। तो हमने क्या देखा भाई कि जब हम, जब हम क्या कर रहे हैं भाई, अ, एल्युमिनियम ऑक्साइड को एसिड से रिएक्शन करा रहे हैं तो ये बन रहा है, एल्युमिनियम ऑक्साइड को बेस से करवा रहे हैं तो ये बन रहा है। इसी तरह जिंक ऑक्साइड को जब आप एसिड से करवाएंगे तो बनेगा Z N C L two और एच टू ओ, और जब इसी को सोडियम हाइड्रोक्साइड से करवाएंगे तो क्या बन जाएगा भाई, सोडियम हाइड्रोक्साइड से करवाएंगे तो बन जाएगा क्या बन जाएगा? Na2ZnO2 plus H2O, जिसको हम क्या कहते हैं? सोडियम जिंकेट, सोडियम जिंकेट। ठीक है जी, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों ये, कर लो फटाफट, नोट करो, नोट कर लो, ये नोट कीजिए इसको। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट, रिएक्शन ऑफ मेटल। पहले एम्फोटेरिक ऑक्साइड की डेफिनेशन लिखो बच्चों, ये नोट कर लिया, अब एम्फोटेरिक ऑक्साइड की डेफिनेशन लिखो। लिखो, those metals oxide, those metal oxides which show, those metal oxides which show basic as well as acidic nature, basic as well as acidic nature are known as amphoteric oxide, are known as amphoteric oxide। ठीक है जी, हिंदी वाले, वह धातु, वह धातु ऑक्साइड, वह धातु ऑक्साइड जो क्षारीय के साथ साथ, जो क्षारीय के साथ साथ, क्षारीय ऐसे लिखते हैं, क्षारीय यहां लिख देता हूं, शायद दिखाई ना दे रहा हूं, ठीक है, क्षारीय के साथ साथ अम्लीय प्रकृति भी प्रदर्शित करता है, अम्लीय प्रकृति भी प्रदर्शित करता है, उसे, उसे उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं, उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं। ठीक है, चलिए अब देखो, अब नया टॉपिक लिखेंगे, reaction of metal with water, reaction of metal with water, reaction of metal with water.
धातु की जल के साथ अभिक्रिया, ये आपका धातु की जल के साथ अभिक्रिया, ठीक है भाई। आओ जरा जल के साथ अभिक्रिया दिखाएं भाई इसकी, ठीक है। तो जल के साथ अभिक्रिया कैसे होएगी बच्चों? पहले तो आप ये चेक करो कि वाटर होते कितने तरीके के। बच्चे वाटर दो तरीके का होता है, एक ऐसा पानी होता है जो गर्म भी हो सकता है ठंडा भी हो सकता है, यानी गर्म भी और ठंडा भी, कोल्ड भी हॉट भी। और एक पानी होता है जो स्टीम रूप में भी होता है, भाप के रूप में भी होता है। तो अब केस आता है कि जब गर्म ठंडे पानी से मेटल की रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, और जब ठंडे भाप से करवाएंगे इसकी रिएक्शन, किसकी भाप से करवाएंगे इसकी रिएक्शन तो क्या होगा। मेरी बात समझ रहे हो? ठीक है, यहां पे लिखा हुआ हॉट एंड कोल्ड, गर्म और ठंडा पानी, ठीक है। अब देखो, अगर मैं बताता हूं आपको, अगर मेटल की रिएक्शन हॉट या कोल्ड वाटर से कराए हो गए आप, तो आपको मिलेगा मेटल हाइड्रोक्साइड प्लस में H2 plus में H2 plus में H2, ठीक है, ये ना, यानी कि अगर धातु की अभिक्रिया आप गर्म या ठंडे पानी से, ठंडे पानी से करवाते हैं तो आपको धातु हाइड्रोक्साइड मिलेगा और प्लस में हाइड्रोजन गैस। और अगर आप मेटल को स्टीम से करवा देते हैं, भाप से करवा देते हैं, तो आपको भाई मेटल ऑक्साइड मिलेगा और बदले में हाइड्रोजन गैस। यानी अगर धातु को आप भाप से कर देते हैं तो धातु ऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस। पल्ले पड़ रही है बात, क्लियर हो रहा है? ठीक है, चलो तो कैसे मिलेगा अब ये भी देख लेते हैं, फटाफट करके देखते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने, मान लीजिए आपने ले लिया सोडियम प्लस H2O और आपने ये लिया हॉट, गर्म पानी लिया आपने, रिएक्शन करवाई, क्या बनेगा? Na2O plus में क्या H2 plus में क्या H2। इस तरीके से ये रिएक्शन कर जाएगा, ठीक है, समझ में आ रही बात? ये क्या कर जाएगा? रिएक्शन कर जाएगा, ठीक। लेकिन अब क्या भाई, अब भाई बात ये आती है कि ऐसे रिएक्शन हमें याद नहीं रहेंगे, इस तरीके से हम अपना रिएक्शन गलत कर सकते हैं। तो याद रखो कि गर्म ठंडा हाइड्रोक्साइड बनाएगा, और स्टीम ऑक्साइड बनाएगा। तो ये याद रखना आपको। तो जैसे यहाँ पे पानी था गर्म तो हाइड्रोक्साइड बनाएगा, मतलब NaOH बनाएगा प्लस में हाइड्रोजन। इस तरह पोटेशियम आपने वाटर से करा दिया, कौन सा वाटर है? कोल्ड वाटर है, चाहे हॉट है, कोई से भी ले लो, तो क्या बन जाएगा? KOH plus में H2। क्यों बन रहा है भाई ये? क्योंकि जब मेटल ठंडे या गर्म पानी से करता है तो हाइड्रोक्साइड बनाता है, और अगर मेटल स्टीम से करता है तो क्या बनाता है? ऑक्साइड। इस तरह मान लो मैंने ले लिया Mg plus में H2O, और क्या ले लिया मान लो मैंने हॉट या कोल्ड में से कोई सा भी वाटर ले लिया, दोनों में से कोई सा भी वाटर, तो क्या बन जाएगा? MgOH twice बन जाएगा, गैस निकलेगी हाइड्रोजन। लेकिन वहीं अगर मैंने मैग्नीशियम को, वहीं अगर मैंने मैग्नीशियम को स्टीम से कर देता, किससे कर देता? स्टीम से। किससे कर देता? स्टीम से, मतलब कि भाप से कर देता, तो क्या बन जाता? तो भाई तो यह बनता MgO plus में H2, मतलब मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाता। क्या बन जाता? मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाता। पल्ले पड़ रही बात? तो इस तरीके से करना होता है, समझ गए कि अगर स्टीम आ रहा है तो ऑक्साइड बना दो, हॉट या कोल्ड वाटर आ रहा है तो क्या बना दो? हाइड्रोक्साइड बना दो। क्या बना दो? हाइड्रोक्साइड बना दो। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? इसी तरह चलो मेरे को ये करके दिखाओ कि अगर कैल्शियम को H2O के हॉट वाटर से कराओगे तो क्या बनेगा। चलो करके दिखाओ। कर लिया? अरे कर लिया। चलो क्या बना होगा? हॉट वाटर है, हाइड्रोक्साइड बनेगा, CaOH twice plus में H2। ठीक है, चलो फटाफट नोट करो इसे, जल्दी नोट करो, दो मिनट के अंदर नोट करो, आज ये खत्म करा देता हूं मैं, है ना। ठीक है, चलो इसी तरह एक दो एक दो एग्जांपल और देख लो। मान लो एल्युमिनियम को करा दो, करा दो आप एल्युमिनियम को करा दो, ठीक है, वाटर से, क्या है? स्टीम है, भाप है, तो क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा Al2O3 plus में H2। ठीक है, जिंक को करा दो H2O से, तो क्या बन जाएगा? ZnO plus में H2, और क्या है ये? भाप है, स्टीम है। ठीक है जी, तो इस तरीके से कर सकते हो आप। अच्छा, अब आपको यह भी पता है कि कुछ ऐसे मेटल होते हैं जो रिएक्शन करते ही नहीं है वाटर से, वाटर से रिएक्शन करके खराब होते ही नहीं है। ठीक है, मतलब कोई उनको कोई दिक्कत नहीं है, कोई हानि नहीं है उनको। तो कौन कौन से मेटल है भाई वो? ठीक है, तो वो है लेड, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड।
लेड, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड, ये पानी के कांटेक्ट में आके खराब नहीं होते, ठीक है, यानी उनका हाइड्रोक्साइड या कोई ऑक्साइड नहीं बनता है। समझ में आ रही है बात? तो ध्यान रखना बच्चों कि लेड, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड ये वाटर से रिएक्शन करके चाहे भाप हो, चाहे ठंडा हो, चाहे गर्म हो, ना ही ये हाइड्रोक्साइड बनाते हैं ना ही ये ऑक्साइड बनाते हैं। तो इस बात का ध्यान रखना भाई, ठीक है। तो ये सब नोट कर लो, फिर लिखवा रहा हूं मैं, आपने नोट कर लिया होगा ये सब, ठीक है। तो लिख लो, metals like lead, copper, silver, metals like lead, copper, silver and gold, metals like lead, silver, copper and gold do not react with water, do not react with water or steam, do not react with water or steam, or steam, ठीक है। हिंदी वाले लिखेंगे धातु जैसे, धातु जैसे, धातु जैसे कॉपर, धातु जैसे copper, silver, copper, silver, lead और गोल्ड, और गोल्ड, यह जल, जल और भाप से अभिकृत नहीं होते हैं, जल और भाप से अभिकृत नहीं होते हैं, जल और भाप से अभिकृत नहीं होते हैं, ठीक है। चलो ठीक है भाई, अगला क्या है, अगला क्या है, एक और, एक और कर ही लो फिर खत्म, क्योंकि ये, ये वाला टाइप मैं आपको पहले भी करवा चुका हूं, ठीक है ना, ये वाला भी कर ही लो। Reaction of metal with dilute acid, ये भी कर ही लो, खत्म हो गया। डाइल्यूट एसिड, धातु की तनु अम्ल के साथ, तनु अम्ल के साथ अभिक्रिया, तनु अम्ल के साथ अभिक्रिया, धातु की तनु अम्ल के साथ अभिक्रिया, reaction of metal with dilute acid, तो ये तो आपने वही कर रखा है यार पहले से ही। जैसे सोडियम की करा लो HCl से, तो क्या बनता है, NaCl plus H2। कैसे बना भैया, आपको पता ही है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन आप लोगों ने पढ़ी है, तो आपने अगर वो सीरीज देखी होगी तो सोडियम जो होता है वो हाइड्रोजन से ज्यादा रिएक्टिव होता है, तो सोडियम हाइड्रोजन को हटा देगा और हाइड्रोजन बड़े प्यार से क्या हो जाएगा, हट जाएगा। तो जब सोडियम हटा तो क्लोरीन के साथ जुड़ेगा, तो कैसे जुड़ेगा, क्योंकि सोडियम का चार्ज प्लस वन, क्लोरीन का चार्ज माइनस वन, एक इसके नीचे एक इसके नीचे, बन गया NaCl, sodium chloride. ठीक है, इसी प्रकार से K प्लस में H2SO4, ठीक है, तो ये भी आपको पता ही है, K तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव होता है, तो ये यहाँ आ जाएगा, ये हट जाएगा, तो बन जाएगा K2SO4 plus में H2। कैसे बन गया, K का चार्ज प्लस वन, SO4 का चार्ज माइनस टू, दो इसके नीचे एक इसके नीचे, बन गया पोटेशियम सल्फेट। ठीक है, और भी हैं जैसे Mg प्लस में H2SO4, Mg प्लस में H2SO4, ठीक है, तो क्या बन जाएगा ये MgSO4 प्लस में H2। ठीक है, तो क्या बना, क्यों, क्योंकि Mg का चार्ज प्लस टू, SO4 का चार्ज माइनस टू, दोनों सेम है तो कैंसिल, एक इसके नीचे एक इसके नीचे, MgSO4 magnesium sulphate. ठीक है, वही इस तरीके से अगर मान लो जिंक प्लस में HCl कर लेता हूं तो इसमें भी ऐसी होगा, ZnCl2 प्लस में H2, क्यों, क्योंकि Zn H को हटा देगा, H हट जाएगा, तो Zn का प्लस टू, Cl का माइनस वन, एक इसके नीचे एक इसके नीचे, जिंक क्लोराइड। लेकिन वही अगर मैं ये लिखता हूं Cu प्लस में HCl, तो नो रिएक्शन आंसर है। पता है ना क्यों, क्योंकि कॉपर हाइड्रोजन से लेस रिएक्टिव होता है, इसलिए कॉपर हाइड्रोजन को डिस्प्लेस नहीं कर सकता, और जब ये डिस्प्लेस नहीं कर सकता तो इसका मतलब क्या है कि वहां पर रिएक्शन नहीं होगी। तो ध्यान रखना बच्चों कि reaction, reaction of, reaction of metal with dilute acid में क्या होता है, सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस निकलता है। क्या निकलता है, सॉल्ट एंड हाइड्रोजन गैस। लेकिन according to reactivity series, according to क्या भाई, अभिक्रियाशीलता श्रेणी, अभिक्रियाशीलता श्रेणी में जो आगे वाले होंगे, जैसे ये ले मैं लिख देता हूं, अब देखो सबसे आगे ये है तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव, ये सबसे पीछे है तो ये सबसे कम रिएक्टिव। यानी अगर बात करें मैग्नीशियम की तो मैग्नीशियम इन सबको तो नहीं हटा सकता, लेकिन इन सबको डिस्प्लेस कर सकता है। एल्यूमिनियम इन सबको तो नहीं हटा सकता, लेकिन इनके पीछे वाले को डिस्प्लेस कर सकता है। तो ये रिएक्टिविटी सीरीज मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में करवाई थी, तो आपको अच्छे से याद होना चाहिए और रिवाइज होना चाहिए, तभी मजा आएगा। ठीक है, तो चलिए मेटल की प्रॉपर्टीज हमारी हो गई है खत्म। ठीक है, ठीक है, ये खत्म हो गई है। ठीक, अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे क्या, मेटल की दो चार प्रॉपर्टीज और रह गई हैं छोटी छोटी, वो करवा दूँगा, फिर हम लोग नॉन मेटल शुरू करेंगे। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय।